बहुचर्चित उमेश पाल हत्याकांड में माफिया अतीक के भाई अशरफ की याचिका पर बुधवार को सुनवाई हुई, जिसे कोर्ट ने 18 मार्च की तारीख दी है। सीजेएम कोर्ट में पुलिस की तरफ से कोई आख्या रिपोर्ट दाखिल नहीं हुई थी। कोर्ट ने धूमनगंज पुलिस को 18 मार्च को रिपोर्ट दाखिल करने का निर्देश दिया। इस केस में अशरफ की ओर से उनकी पत्नी जैनब उर्फ रूबी कोर्ट में पेश हुई और उनकी मांग है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनवाई की जाए, कोर्ट में फिजिकल रूप से सुनवाई के लिए न लाया जाए। उन्होंने मांग की कि अशरफ का बयान बरेली कोर्ट में ही दर्ज किया जाए। उन्होंने पेशी के दौरान बरेली से प्रयागराज लाते समय रास्ते में अनहोनी होने की आशंका दर्ज कराई है। उमेश पाल हत्याकांड में अशरफ के द्वारा साजिश रचने का आरोप लगा है।
मेरे पति को एसटीएफ उत्तर प्रदेश की पुलिस जेल ट्रांसफर के बहाने कोई भी घटना कर सकती है। जी। जी, पूरे में उत्तर प्रदेश पुलिस व एसटीएफ ने इस लोगों के साथ दिया है और लोगों के साथ दिया है।